श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, अभी हम जिस मकान की vastu विजिट करना है तो यहाँ पे मैंने जब रिसर्च किया तो उनका जो कंस्ट्रक्शन है यानी उनका जो मकान है वो पश्चिम की तरफ बना हुआ है और मैक्सिमम यहाँ पे जो उन्होंने ओपन एरिया छोड़ा हुआ है ये ईशान कोण की तरफ छोड़ा हुआ है और यहाँ पे पूर्व दिशा की तरफ छोड़ा है और वहाँ पे उन्होंने ये पूरा गार्डन किया हुआ है। तो इस मकान में रहने वाले सदस्यों को पॉजिटिविटी मिलने का रीज़न ये भी है कि यहाँ से उनको एयर एलिमेंट अच्छी तरह मिलते हैं, यानी उनकी कनेक्शन बहुत अच्छे है। जो ओनर है उस ओनर का पूरे विश्व के हर एक देश के साथ बिजनेस है। वो जब एक बिजनेस कर रहे थे पास्ट में, एक वो गारमेंट्स का बिजनेस कर रहे थे, तब उनकी फैक्ट्रियाँ और उनकी ऑफिसेज बहुत सारे देशों में थी। तो यहाँ पे ये मुझे रिसर्च मिल रहा है कि इन्होंने जब से ये मकान लिया है तो इनका कनेक्शन, इनकी पॉजिटिविटी, इनका बिजनेस का कॉन्टेक्स्ट ऑल ओवर वर्ल्ड में रह चुका है। इसका रीज़न ये है। पर अभी उन्होंने जो vastu में इनको जो इफेक्ट हो रही है तो इसकी इफेक्ट ये भी एक हो रही है कि उनको नेगेटिविटी क्यों मिल रही है अभी के समय में, कि अच्छा तो चल रहा है पर जैसा चाहिए वैसा ग्रोथ नहीं है, क्योंकि जितनी मेहनत हो रही है उतना पैसा नहीं मिल रहा, खर्चे हो रहे हैं, बच्चे की समस्या है, एजुकेशन में बच्चा अच्छा है पर हेल्थ इशू है, वो जो कुछ भी प्रॉब्लम्स है घर के अंदर, तो वो किस कारण की वजह से है। तो यहाँ पे मेरा रिसर्च ये है, ये इनकी north of north east, north east पड़ रही है, जो अगर आप देखेंगे तो ये राइट एंगल नहीं है, यहाँ से ये थोड़ा थोड़ा कर्व है, कर्वेचर में बन रहा है ये प्लॉट, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। ये हमारे रिसर्च के अंदर, मेरी प्राथमिक रिसर्च में ये मुझे पता चल रहा है कि ईशान कोना उनका थोड़ा कट रहा है, जिसके लिए जो प्रॉफिट में लॉसेस जा रहे हैं, जो प्रोग्रेस में लॉसेस जा रहे हैं, प्रोग्रेस हो रही है वो उनकी ग्रहों की रूपरेखा, ग्रहों की स्थिति से, मेहनत से, vastu और जीवन, यानी लाइफ में सक्सेस और अपना जीवन 3 से 4 सेक्टर में बटा हुआ है। अगर ज़िंदगी अंदर सक्सेस होना है तो आपका एक तो कर्म अच्छा होना चाहिए, भाग्य अच्छा होना चाहिए और आपकी vastu अच्छी होनी चाहिए और आपकी ग्रहों की स्थिति, एस्ट्रोलॉजी, प्लेनेट का जो एनर्जी है वो भी अच्छी होनी चाहिए। पर ये सब हमें मिलजुल के क्यों असर देते हैं? कहीं पे हमारे ग्रह अच्छे होते हैं, कहीं पे हमारा vastu अच्छा होता है और कहीं पे ग्रह की स्थितियाँ इतनी बिगड़ जाती है कि हमारे अच्छे vastu में भी रिजल्ट नहीं मिलता होता। और साथ ही साथ कभी ऐसा होता है कि हम जहाँ रहते हैं वहाँ की vastu इतनी अच्छी होती है कि हमें और कोई प्रॉब्लम्स नहीं आती, हमारे कर्म की वजह से भी हमारे ज़िंदगी के अंदर अच्छे vastu का रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ये जो समझना है ना, वो एक एक्सपीरियंस का एक खेल है कि आप ऐसे नहीं समझ पाओगे कि किस तरह क्लाइंट को आप समझा पाओगे कि उनकी ज़िंदगी का जो दौर चल रहा है वो दौर क्यों ऐसा हो रहा है। यानी अच्छा दौर है तो क्यों अच्छा है और क्यों ख़राब है तो क्यों ख़राब है, क्यों उनके जीवन में इतनी सफलता है, क्यों उनके जीवन में इतना नुकसान है, क्या रीज़न है। तो यहाँ पे दिखाने का यही मुझको एक मौका मिला है आज, वो भी यूएस के अंदर, न्यू जर्सी सिटी के अंदर, कि मैं आज ये चीज़ आपको दिखा सकूँ, मेरे व्यूअर्स तक ये पहुँचा सकूँ। अब यहाँ पे हम बात करेंगे तो ये इनका पूरा है नॉर्थ एरिया। ओके, ये नॉर्थ है। नॉर्थ में उन्होंने यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में एक गैराज बना रखा है और उन्होंने यहाँ पे बहुत सारे किसी और कंसल्टेंट की गाइडेंस से यहाँ पे बागवा मिरर लगा रखे। तो ये बागवा मिरर जो है, कॉन्वेंट ग्लास मिरर, ये यहाँ पे क्या है, नेगेटिविटी जनरेट कर रहे हैं। ये इनको पता नहीं है, पर उन्होंने कहीं पे पूछा, कहीं पे देखा होगा और ये ट्रीटमेंट करवा लिया। आप तो देखेंगे तो हर जगह पर इन्होंने ये मिरर लगा रखे। तो ये मिरर अच्छी एनर्जी को भी रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, यानी ये नॉर्थ में मैं खड़ा हूँ तो यहाँ की भी पॉजिटिविटी को ये रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। यहाँ का ये मुझे एक दोष मिला है। और यहाँ पे इनका एग्जैक्टली एक कहते हैं कचरा, वो डस्टबिन पड़ा हुआ है। ये भी नॉर्थ डायरेक्शन है, यहाँ पे भी डस्टबिन पड़ा हुआ है। ये भी एक नुकसान कारक है, इसका भी हमें उपाय करना है और उनको समझाना है कि यहाँ पे ये चीज़ ना रखें। और यहाँ से ये इनका पीछे मैंने आपको ईस्ट डायरेक्शन दिखाई कि उधर कितना बड़ा प्लॉट था और इधर कितना छोटा प्लॉट है, यानी मिस प्लॉट एरिया, छोटी जगह छोड़ी हुई। ये एक अच्छे vastu की निशानी है। यानी vastu उन्होंने अच्छा vastu मिला है, पर कुछ ऐसी अनसमझ गाइडेंस लेके या खुद ऐसा सोच के कि ये चीज़ मैं कर लूँ तो अच्छा हो जाएगा, ये चीज़ मैं कर लूँ तो अच्छा हो जाएगा, उसके अंदर उन्होंने अपने जीवन के अंदर प्रॉब्लम खड़ी की है। भाग्य अच्छा है, मेहनत अच्छी है, vastu अच्छा है, प्लेनेट स्थिति अच्छी है, पर ये सब जो कहते हैं ना, नहीं किसी को कंसल्ट करने के बावजूद, नहीं किसी की सलाह लेना नहीं लेते और हम कुछ भी vastu remedy अप्लाई करते हैं तो जीवन में डायरेक्ट इनडायरेक्टली कितनी समस्या आ जाती है। तो ये आपको दिखाने का इसलिए मैंने आज सोचा कि आपको एक एक चीज़ दिखाऊं कि जिससे हमें कैसे पता चलता है कि vastu कहाँ बिगड़ रहा है। ये पूरा उनका एक एंट्रेंस, कार एंट्रेंस है। नॉर्थ से ईशान की तरफ हम जा रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की तरफ। तो यहाँ से आपको एग्जैक्टली पता चलेगा जो मैंने यहाँ पे पॉइंट ढूंढा है। ये देखिए यहाँ पे आप यहाँ से ये स्ट्रेट है प्लॉट। जैसे जैसे मैं ईशान कोण की तरफ जाऊँगा तो प्लॉट अपने आप कर्व घूमेगा, यानी कम होगा, कर्वेचर वो एक रेडियस लेगा। ये देखिए आप भी देख सकते हो ये स्थिति। और यहाँ से ये वापस राइट एंगल हो रहा है, ये पूरा राइट एंगल हो रहा है यहाँ से, यानी इतना राइट एंगल नहीं कह सकते पर हो रहा है। और यहाँ से एकदम प्लॉट थोड़ा कट हो रहा है। और ये ईस्टर्न बैक साइड है, वेस्टर्न जो वेस्ट साइड आगे है और ईस्ट की बैक साइड पीछे है। और यहाँ पे आप देखेंगे ये इनका पूरा व्यू है। देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा पीछे मेरी तरह पूरा ईस्टर्न पार्ट ग्रीनरी से भरा हुआ है। और साइड में भी उनके एक कंस्ट्रक्शन मीन्स एक दूसरा मकान है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जितनी मुझे नॉलेज थी आज vastu के बारे में आपके साथ शेयर की है कि अच्छा मकान भी अच्छा vastu भी कैसे बिगड़ जाता है नॉलेज की खामी से, और अधूरा नॉलेज हमेशा हमें नुकसान करता है। वो आपको मैंने यहाँ पे प्रूफ किया कि भाई उत्तर दिशा के अंदर बागवा मिरर लगा देना, उत्तर दिशा में डस्टबिन रख देना, और पश्चिम दिशा के अंदर थोड़ी ये ग्रीनरी होना, जो आपको मैंने बताया पहले भी। अब मुझे जो फॉल्ट दिख रहा है वो फॉल्ट आपको गिनवा रहा हूँ वापिस। नॉर्थ में डस्टबिन, नॉर्थ में लगे ये बागवा मिरर, ये सब मिरर, और थोड़ा बहुत साउथ वेस्ट के अंदर ग्रीनरी। ये रीज़न इस vastu को डिस्टर्ब कर रहा है, vastu के एनर्जी को ये ख़राब कर रहा है, और अच्छे vastu होने के बावजूद भी रिजल्ट नहीं मिल रहा। फ्यूचर के अंदर जो प्रोग्रेस चाहिए वो प्रोग्रेस क्लाइंट को कहीं ना कहीं vastu के माध्यम से बाधा दे रही है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ मेरा रिसर्च आपको अच्छा लगा होगा। आप भी अगर ऐसी कोई भी एनर्जी वाली vastu अपनी दिखवाना चाहते हैं, प्रत्यक्ष vastu कंसल्ट करवाना चाहते हैं, छोटी से छोटी बात आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक, जो कमेंट बॉक्स है, वहाँ पे जाके कमेंट कीजिए। आपको कोई भी सहायता चाहिए आपके vastu की, तो सहायता हमारी संस्था के द्वारा आपको प्राप्त हो जाएगी। Thank you friends. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev. Friends, ये देखिए, अब महादेव की कृपा से, महादेव जी के आशीर्वाद से और भोलेनाथ की कृपा से मुझे आज ये इस न्यू जर्सी के अंदर एक vastu विजिट करने का मौका मिला है। इसलिए मैं अगेंस्ट आप सबका भी धन्यवाद कह रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों ने हमारी वीडियो को इतना प्यार दिया, हमारी वीडियो देखी, जिससे हमारे व्यूअर्स का ग्रोथ बढ़ा और उससे हमें अच्छे अच्छे क्लाइंट प्राप्त हो रहे हैं YouTube के माध्यम के द्वारा। Thank you friends. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.